रवि रवि उठ जा।
हाय गाइस, तो कल एक न्यूज आई थी कि Poonam Pandey की सर्वाइवल कैंसर के कारण हो गई है और जब उनके इंस्टा अकाउंट से खबर दी गई थी तो बहुत से लोग इस पर बिलीव ही नहीं कर रहे थे, लेकिन फिर उनके मैनेजर ने इसके बारे में बताया था तो उनके फैन से मानने लगे थे। इस पर कंगना रनौत, मुनव्वर फारूकी, अंजलि अरोरा, आकांक्षा पुरी ऐसे कई सेलिब्रिटी ने इस पर रिएक्ट किया था। लेकिन गाइस ये खबर पूरी तरह फेक थी क्योंकि Poonam Pandey अभी जिंदा है और उन्होंने इंस्टा पर इसके बारे में क्लियर किया है। आप ये क्लिप देखिए।
I'm alive. I didn't die because of cervical cancer. Unfortunately, I cannot say that about those hundreds and thousands of women who have lost their lives because of cervical cancer. It is not because they couldn't do anything about it, because they had no idea what. Hi everyone, it's Poonam. I'm sorry I've caused a stir and I'm sorry to those whom I've hurt. My intention? To shock everyone into the conversation that we are not talking enough about, which is cervical cancer. Yes, I faked my demise. Extreme, I know. But suddenly we all are talking about cervical cancer.
तो गाइस Poonam Pandey ने इस पर कहा कि मैंने कैंसर दिवस की जागरूकता के लिए ये न्यूज़ फैलाई थी कि सब लोग इस पर बात करें और गाइस कल विश्व कैंसर दिवस भी है। लेकिन गाइस पूनम की इस हरकत से सभी लोग बहुत ज़्यादा एंग्री है। आप उनके कमेंट सेक्शन में देख सकते हैं लोग क्या-क्या लिख रहे हैं। तो पहले अपना दिमाग का इलाज करवा ले, दिमाग का भी प्लास्टिक सर्जरी करवा लो, अवेयरनेस ऐसी फैलाओ कि पूरा देश गाली दे। चूतियप्पा ने लिखा, कसम से कम्युनिटी गाइडलाइन की वजह से चुप हूँ वरना अम्मा बहन पे आ जाऊंगा। कई ऐसे गाली भरे कमेंट उनके पास आ रहे हैं। इस पर Ashish chanchlani ने लिखा, easily the worst social media publicity stunt ever, absolutely distasteful and insensitive. इन जैसों की वजह से जिनके साथ कुछ एक्चुअल में भी होगा उन पर भी अब लोग बिलीव नहीं करेंगे। और इंस्टा स्टोरी पर यह मीम अपलोड कर लिखे, Poonam Pandey भी लाइक, मैं मर भी जाता ना तो भी ना मरता। और एक फनी वीडियो भी उन्होंने शेयर किया है Poonam Pandey से रिलेटेड, तो वो देखिए।
रवि रवि उठ जा।
इसके बाद आकांक्षा पुरी ने लिखा, तुमने अपने अस्तित्व को मजाक बना दिया, यह मजाक किया है, जागरूकता फैलाने के बेहतर तरीके भी हो सकते हैं। गाइस आप आशीष की बात से कितने एग्री हो कमेंट में जरूर बताना। सब लोगों ने तो पूनम की इस पीआर पर बिलीव कर लिया था, लेकिन laxkashay choadhary ने इसके बारे में पहले ही ट्वीट कर इसके बारे में बता दिया था। उन्होंने लिखा था, मैं शर्त लगा सकता हूँ या उनका नया पीआर स्टंट है। और आज फिर से जब ये खबर सामने आई तो उन्होंने उनके उस ट्वीट को रीट्वीट कर लिखा, जब मैंने कल यह ट्वीट किया था तो लोग मुझे असंवेदनशील होने की गालियां दे रहे थे। भाई मुझे पता है इसे लोग प्रचार और पहुंच के लिए कितने नीचे जा सकते हैं। अब सॉरी बोलो और पापा बोलो एक एक करके, और आगे से मेरे से पूछ लिया करना लक्ष्य भैया ये सच है या झूठ। भाई साहब laxkashay choadhary भी पूरी फॉर्म में है। अब बात करते हैं Rohit Sharma के बारे में। तो गाइस Rohit Sharma का एक वीडियो वायरल जा रहा है जिसमें वो गाली देते हुए नजर आ रहे हैं। आप ये क्लिप देखिए।
कोई भी गार्डन में घूमेगा
आरवीसीजी ने भी इसके बारे में बताया, भाई Rohit Sharma तो कुछ भी करते रहते हैं और ये गाली सिर्फ उन्होंने मजाक में दी है और वो अपनी टीम के साथ ऐसी मस्ती वगैरह करते रहते हैं। वैसे आप Rohit Sharma के बारे में क्या कहना चाहते हैं कमेंट में जरूर बताना। ये थी वीडियो कैसी लगी, अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए बाय बाय।